अस्सलामुअलैकुम, welcome back to Maakibavarchi। आज मैं आपके लिए बनाने वाली हूँ Chicken mayo parcel। ये बहुत मज़े के और आसानी से बन जाएँगे। तो इसकी बनाते हैं पहले फिलिंग। फिलिंग के लिए आपको चाहिए एक कढ़ाई ले लें और उसमें डाल देंगे वन टेबलस्पून ऑयल और एक प्याज है। एक प्याज है और एक ही गाजर, एक ही शिमला मिर्च है और पहले प्याज डाल देंगे, रफली चॉप कर लिया है। और प्याज डालने के बाद इसमें डाल देंगे हरी मिर्च और थोड़ा सा बस पकाएँगे ताकि प्याज का कच्चापन चला जाए। एक से डेढ़ मिनट के लिए प्याज और हरी मिर्च पका लिया और जितना हो सके इसमें कम ऑयल डालें क्योंकि थोड़ी सी हेल्दी चीज़ बनेगी तो अच्छा रहेगा। और देखिए इस तरह से भूनने के बाद इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने बॉईल करके श्रेड कर लिया हुआ है चिकन और एक कप है मेरे पास चिकन और ये पका पकाया है तो फिलिंग जल्दी बन जाएगी आपकी। तो चिकन डाल दिया यहाँ और इसको आप बटर में भी बना सकते हो, बटर, घी, ऑयल आपकी मर्ज़ी है, कोई सा भी फ़ैट आप इस्तेमाल कर सकते हो। देखिए इस तरह से बस थोड़ा सा भून लिया। चिकन डालने के बाद इसमें जाएगा लहसुन अदरक का पेस्ट वन टीस्पून। लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया और इसको भी भूनेंगे अच्छी तरीके से। और मिर्चें जो है अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो आप, हरी मिर्च। और देखिए थोड़ा सा बस भून लिया। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे इसमें थोड़ा सा विनीगर या फिर लेमन जूस वन टीस्पून के करीब ये ऐड कर दें। यहाँ पे मैंने विनीगर ऐड किया है और इसके बाद जो है विनीगर ऐड करने के बाद सारी सब्जियाँ डाल दी हैं, गाजर और शिमला मिर्च। सब्जियाँ डालने से क्या होगा, थोड़ा सा क्वांटिटी भी बढ़ जाएगी, फ्लेवर अच्छा भी होगा और बच्चे सब्जियाँ भी खा लेंगे अगर बच्चों के बड़ों के लिए बना रहे हैं तो। देखिए काली मिर्च वन टीस्पून डाल दिया, चिली फ्लेक्स वन टीस्पून डाल दिया। ये जो है मिर्चें अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिए। हरी मिर्च थोड़ी सी फीकी थी इसलिए मैंने यहाँ पे काली मिर्च और लाल कुटी मिर्चों का ज़्यादा इस्तेमाल किया है, चिली फ्लेक्स का। और नमक भी ऐड कर दिया साथ में। बस थोड़ा सा इसको भूनेंगे ताकि जितना भी पानी मौजूद हो सब्जियों में वो निकल जाए अच्छे से। एक से दो मिनट इसको हाई फ्लेम पे भूनेंगे। भूनने के बाद इसमें ऐड कर देंगे दूध और हाफ टी स्पून गरम मसाले भी ऐड कर दिया है। वन टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा दूध ऐड कर दें। दूध ऐड करने के बाद भी थोड़ी देर बस पकाएँगे, ज़्यादा पकाना नहीं है इसको क्योंकि ग्रेटेड है सारी चीज़ें। और शिमला मिर्च थोड़ी देर में पक जाती है, इसलिए ज़्यादा पकने के लिए वक्त नहीं लगता। और यहाँ पे ऐड कर दिया था पहले ही ये मायोनीस, सादा वाला प्लेन मयो, वन टेबल स्पून के करीब वो ऐड कर दिया। अपने हिसाब से जो है क्वांटिटी मयो की बढ़ा भी कम सकते हो आप, कम ज़्यादा कर सकते हो। और देखिए बस थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया और ये फिलिंग जो है तैयार है। फ्लेम ऑफ कर दें इस वक्त और इसको ठंडी कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने आटा गूंद लिया है। आटा जो है गेहूँ का एक कप है और मैदा एक कप है। और इसमें वन टेबल स्पून मैंने घी ऐड कर दिया, नमक एक चुटकी और वन टीस्पून जो है शक्कर डाल दिया। शक्कर डालने के बाद थोड़ा सा नीम गर्म पानी से या फिर गुनगुने पानी से इसको गूंद दें आटे को। आटा गूंद के देखिए इस तरह से पेड़े बना लेंगे। पेड़े बना पेड़े बनाने के बाद जितनी पतली हो सके उतनी पतली आप इसको रोटी बेल लेंगे और इसको लिफाफा पराठा भी कह लो आप, या फिर मिक्स वेजिटेबल्स है और इसको आप ब्रेकफास्ट में भी दे सकते हो। फिलिंग बना के रख ली फ़ौरन ही पराठे या फिर देखिए इस तरह से रोटी बेली और फ्राई किया पाँच मिनट के लिए और दे दिया। बहुत आसानी से अच्छी खासी क्वांटिटी ये बन जाती है और पेट भी भर जाता है अगर एक भी आप पार्सल खा लेंगे एक से दो तो। देखिए इस तरह से। थोड़ा सा घी डालने का मकसद ये है कि थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाएंगे ये पार्सल्स। और देखिए इस तरह से बेल लिया और कोई भी शेप आप दे सकते हो, प्रॉपर गोल होनी ज़रूरी नहीं है रोटी। देखिए बस इस तरह से जितनी आप चाहे फिलिंग, दो से तीन चम्मच फिलिंग डाल दी। आप इसमें चीज़ भी रख सकते हो, मेयोनीज और ऐड कर सकते हो, आपकी मर्ज़ी है। देखिए इस तरह से फोल्ड कर लिया और दूसरा वाला भी ऐसे ही बनाएंगे। और आप देखिए इस तरह से बनाएंगे और इसको आप फ्राई भी कर सकते हो। एक चीज़ और करें कि जब बेल लें, फिलिंग रख दें, थोड़ा सा पानी का हाथ, हल्का सा पानी लगाएं और ताकि अच्छे से ये चिपक जाए। देखिए इस तरह से डाल दी फिलिंग। फिलिंग डालने के बाद बस थोड़ा सा फ्लैट कर लिया हाथ से, थोड़ा सा पानी लगाएं। पानी लगाने के बाद हल्के हाथ से थोड़ा सा पानी लगाएं और अच्छे से चिपक जाएगा ये। जब फ्राई करते रहेंगे उस वक्त खुलेगा नहीं। देखिए इसी तरह से मैं पानी लगा के बना लूँगी। पार्सल्स बनकर तैयार हैं और मैंने एक डोसा तवा ले लिया है नॉनस्टिक का। इसमें बहुत कम ऑयल में अच्छे खासे बन जाएंगे। और देखिए इस तरह से रख देंगे पार्सल्स को और मीडियम फ्लेम, ज़्यादा बड़ी फ्लेम नहीं, मीडियम फ्लेम, मीडियम फ्लेम पे आप इसको रखेंगे और इसको सेकेंगे। मीडियम फ्लेम पे रखने से क्या होगा कि ये अच्छे से क्रिस्पी भी बनेंगे और अंदर तक पक भी जाएंगे, क्योंकि रोटी जो है लेयर की गई है ना, इसलिए थोड़ा सा देखिए इस तरह से फ्लिप कर देंगे। और इसको आप केचप के साथ या फिर मयो के साथ सर्व करें, बहुत मज़े का और डिफरेंट टेस्ट होगा इसका। आप इसको सिर्फ सब्ज़ी में भी बना सकते हो, चिकन में भी बना सकते हो, बहुत मज़े के बनेंगे। और देखिए इस तरह से मीडियम फ्लेम पे इधर दो तीन मिनट सेक लें और पलटा दें और इधर से दो तीन मिनट इस तरह से फ्राई कर लें। आप इसको डीप फ्राई भी कर सकते हो या फिर इस तरह से भी कर सकते हो, थोड़े से ऑयल में या फिर बटर में। देखिए बस थोड़ा सा ऑयल, वन टेबल स्पून से भी कम ही लगेगा, चार अगर आप पार्सल बना रहे हो तो। बस इसको थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, खड़े रह के आपको इसको बनाना है। बस थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पे इसको देखिए इस तरह से हर तरफ किनारों पे इस तरह से सेक लेंगे और ये तैयार है एकदम। इसको गर्मा गर्म सर्व करें। उम्मीद है आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो वही लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, इंस्टा पे फॉलो और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप किस तरह की और वीडियोस देखना चाहते हो। इसी तरह से अच्छी रेसिपीज़ के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।